आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिंधी स्पेशल ब्रेकफास्ट रेसिपी जिसका नाम है dal pakwan. वैसे हम इसे सिर्फ ब्रेकफास्ट में ही नहीं, हम तो इसे ब्रंच में, लंच में, जब मन करता है तब खा लेते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फिर जल्दी से हम लोग dal pakwan बना लेते हैं और सबसे पहले हम इसका आटा लगाएंगे, यानी कि पकवान बनाएंगे। तो पकवान बनाने के लिए यहाँ मैंने मैदा लिया है, डेढ़ कटोरी मैदा मैंने ले लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच मैं इसमें डालूंगी अजवाइन का। अजवाइन को इस तरीके से हम लोग क्रश करके डालेंगे। अब इसमें हम मोइन के लिए तेल डालेंगे, यानी कि तीन चम्मच तेल का हमने इसमें इस्तेमाल किया है। डेढ़ कटोरी मैदा और तीन चम्मच तेल लिया है हमने, ये रेशियो रहेगा। अब इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जो तेल है वो सब पर लग जाना चाहिए। अगर आपका मैदा इस तरीके से बंध रहा है that means Moin अच्छे से लग गया है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर इसका आटा हम लोग लगा लेंगे। इसका जो हमें आटा लगाना है वो थोड़ा टाइट लगाना है, यानी कि सख्त लगाना है। जैसे हम पूड़ियों के लिए आटा लगाते हैं, एग्जैक्टली मान लीजिए कि आपको उतना ही टाइट इसका आटा लगाना है। तो देखिए ये जो आटा है वो लगकर तैयार हो गया है। इस आटे को हम ढक देंगे और लगभग पंद्रह मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद आटा हमारा सेट हो गया है। इसे हम एक से दो मिनट के लिए और अच्छे से मसल लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा और चिकना हो जाए। इसके बाद इसे ऐसे थोड़ा सा मैं लंबा रोल कर देती हूँ ताकि मैं इसे पोर्शंस में, इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर सकूँ। अब चाकू से मैं इसे इस तरीके से काट रही हूँ। अलग-अलग लोई ना बना के हम इसे इस तरीके से पोर्शंस में डिवाइड कर रहे हैं। तो बाकी का मैं वापस ढक कर रख देती हूँ क्योंकि गर्मियाँ हैं तो ये जल्दी सूख जाता है। और एक यहाँ पर मैंने, अ, थोड़ा सा आटा लेकर उसकी लोई तैयार कर दी है, पेड़ा तैयार कर दिया है और इसे अब हम बेल लेंगे। इसे हमें थोड़ा पतला बेलना है, एकदम पापड़ जैसा पतला तो रही, आपकी चपाती या जो आपकी रोटी बनती है ना पतली पतली, बिल्कुल उतना पतला हमें इसे बेलना है। मैं इसे थोड़ा छोटे साइज़ का बना रही हूँ। मार्केट में तो ये जो चकला दिख रहा है ना आपको, इतना बड़ा बड़ा मिलता है, लेकिन घर में बना रहे हैं तो इसलिए थोड़ा छोटा बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने एक ढक्कन ले लिया है स्टील का, उससे मैंने इसको एक प्रॉपर गोल शेप दे दिया है। आपको जितना बड़ा इसे बनाना है आप उस हिसाब से कोई भी बॉटल का या टिफ़िन का ढक्कन लेके इसे आप अच्छे से काट सकते हैं। अब फोक से हमने इसमें छेद कर दिए हैं, इसलिए क्योंकि हमें इसे पूड़ी की तरह फुलाना नहीं है, हमें इसे फ्लैट ही रखना है। तो ये लीजिए, हमारा जो पकवान है हमने बेल कर तैयार कर दिया है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए जो तेल है वो गरम होना चाहिए, यानी पहले आप हाई फ्लेम पर तेल को गरम कर दीजिए, उसके बाद फ्लेम को आप मीडियम पर कर दीजिए और उसके बाद आप इसमें पकवान डालिए। पकवान को अच्छे से प्रेस करते रहिए, प्रेस करते रहिए, क्योंकि ये पूड़ी नहीं है इसलिए फूलेगा नहीं, इसे हमें फ्लैट रखना है, इसलिए हमें इसे प्रेस करते रहना है। तब तक करना है जब तक इसका जो कलर है वो अच्छा गोल्डन ना हो जाए और ये क्रिस्पी ना हो जाए। इसमें एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये देखिए हमारा एक पकवान बनकर तैयार हो गया है। एक और मैं आपको करके बता देती हूँ। तेल धुएं वाला गरम नहीं होना चाहिए कि एकदम धुआं उठ रहा है, बिल्कुल वैसा गरम नहीं होना चाहिए, लेकिन हाँ तेल गरम होना चाहिए। फ्लेम को मीडियम पर रखिएगा। पलट पलट के इसे दोनों तरफ से अच्छे से प्रेस करते हुए हम सेकेंगे और जैसे ही ये गोल्डन कलर ब्राउन कलर के हो जाएंगे हम इन्हें बाहर निकाल देंगे। पकवान हमारे बनकर तैयार है। दाल बना लेते हैं। दाल के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चना दाल। एक कप चना दाल को एक घंटे के लिए मैंने भिगो कर रख दिया था। इस एक कप चना दाल को अब हम कुकर में डालेंगे। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। एक कप चना दाल में मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी लिया है। इसमें नमक डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच हम हल्दी डाल देंगे। इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। जो इसकी दाल बनती है बहुत ही सिंपल बनती है, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है। अब कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे। हाई फ्लेम पर हम सबसे पहले एक सीटी आने देंगे। ये देखिए हाई फ्लेम पर एक सीटी आ गई है। जैसी हाई फ्लेम पर एक सीटी आएगी फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे। 10 मिनट इसे हम और पकने देंगे। 10 मिनट के बाद गैस को बंद कर देंगे, प्रेशर खुलने देंगे और उसके बाद कुकर का ढक्कन भी खोल देंगे। लीजिए हमारी जो दाल है वो भी बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी बनी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा मैश करेंगे। जो चना दाल होती है पकवान वाली वो बहुत ज़्यादा मैशी नहीं होती है, उसमें जो दाल है वो आपको नज़र आनी चाहिए। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। देखिए सबसे पहले तो ये इसकी कंसिस्टेंसी रहेगी, फ्लोइंग कंसिस्टेंसी रहती है। दूसरा इसमें जो दाल है, जो चना दाल है वो आपको नज़र आती है, इसलिए आपको इसे पूरा मैश नहीं करना होता है। तो लीजिए ये रहे हमारे पकवान एकदम बढ़िया बनकर तैयार हैं और ये रही हमारी दाल जिसमें अभी तड़का लगाना बाकी है। तो तड़का के लिए तड़का पैन हमने गरम कर लिया है। इसमें हम तीन चम्मच घी के डाल रहे हैं। घी जैसे ही गरम हो जाएगा थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्ची डालकर अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे।
जैसे ये मिक्स हो जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालकर दोबारा इसे मिक्स करेंगे और इस तड़के को अब हम डाल देंगे हमारी दाल के ऊपर। इसके साथ ही हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्ची, कटे हुए प्याज और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे इमली का पानी। इमली को 10-15 मिनट के लिए पानी में भिगो दिया और उसके ऊपर दाल के ऊपर डाल दिया। तो लीजिए हमारे जो dal pakwan है वो बनकर एकदम बढ़िया तरीके से तैयार है। I hope ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इसे शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।